हेलो दोस्तों नमस्ते मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूं दोस्तों हसते रही है मुस्कोराते रही है पॉजिटिव रही है पॉजिटिव सोजिए पॉजिटिव रहेंगे सफंदाबश मिलेगी आप सो स्वास्त रहें मस्त्रों लाइप में आगे बढ़ते र चिरिश्ते को लेकर और आप को लेकर कितनी गहराई है उनके लाइफ में उनके दिल में तो यहाँ पे true intention है उनकी सच्चाई है जो छुपा रहे हैं आपसे सच्चाई क्या है क्या आपके बारे में सोचते हैं दिल से या पोरी गहराई से चलिए यहां बिल्कुर रिलाक्स हो जाए ओल साइन के लिए है मेल, फिमेल, मैरेट, अन्मैरेट सबी के लिए है तो वीडियो को ध्यान से सुनिए इंटेंशन सही रखिए और जितना आप से रेजिट करवा आप उतना रखिए और बाकी को जाने दिजे लेकिन आप खुद को हिल कीजिए और पॉजेटिव रहिए ठीक है सेल्फ लब और सेल्फ हिलिंग भी कीजिए यहां वीडियो को आप देख रहे हैं तो एक लाइक जरूर कीजिए कम से कम इंजस यूनिवर्स को आप जरूर ग्राटिटूर सो करें एक लाइक से चलिए रिलेक्स हो जाईए मैं देखना चाहती हूं कि उनकी ट्रू इंटेशन क्या है आपको लेकर इस रिष्टे को लेकर क्या भावनाएं गहराई तक उतर लिए की कोशिस करना है इंजस प्लीज गाइड कीजिएगा मेल फिमल मेरे गनबार सब के लिए है जिससे जितना रख्या चबाब उतना रख्या है क्या गहराई और क्या सच्चा है हुम माई गड़ देखिए पहले मैं जोड़ी एक साइन बता देती हूँ ठीक है पाइसेस मेन कैंसर कर स्कॉर्पियो ब्रिस्टिक ठीक है कैप्रिकॉन मकर टॉरेस कैप्रिकॉन टॉरेस वर्गो मकर ब्रिसव और कन्या रासी यहां पे बहुत स्टॉंग मुझे यहां दिखाई दे रहे हैं एरिस लियो साइजटेरिस में सिंग धनू स्टॉंग दिख रहे हैं लगवर यहां पे सारे साइने डियर लिब्रा भी है तुला भी है कुरियस भी है कुम भी है और जैमराई मिथुन भी हैं क्योंकि यहां सोट की इनर्जी मुझे यहां पे दिखाई दे रही है देखिए देखा जाए आपके पर्सन ने बहुत कोशिस की है इस पर्सन ने इनके लाइप में दो चोईस है या आपके लाइप में दो चोईस है कुछ विवर्स आपके लाइप में दो चोईस है या हो यहां पर confusion के energy है two of swords के energy है और two of wands के energy है देखे यह person ने आपको बहुत वेट कराया है अभी वी आपको वेट करा रहे है current energy में देखा जाए तो इस person के अंदर में देख पार ही कि थोड़ा सा आपको वेट करना पड़े का ऐसी इनर्जी है कि कुछ दूबिधाये भी है confusion भ बर रहा है प्यार का फ्लो बर रहा है आपके लिए एक balance एक offer की ऐसी energy है बट देखे दिये इस person की true intention क्या थी नजर तो आप पर है बिल्कुल है इस क्या करें क्या step आगे बढ़ाएं या खुद को रोकें चीक है confusion लेकिन इस person के अंदर इस relationship को बहतर बनाना इस relationship में एक नई शुरुआत करना देखे दियर मुझे हां लग रहा कि कोई इनके life में manipulating energy है जो बहुत चतुर और बहुत चालाग है जो manipulating energy में है समझ गया है यहां कोई इनको manipulate करता है यह person आपसे प्यार करते हैं साइध आप सपने भी देख रहे हों ठीक है कि वह कैसे तकलीप में है कैसे आपको याद कर रहे हैं तो यहां पर इनकी true intention जो है इनके दिल में आपके लिए प्यार है true intention यह है कि इन्हों ने आपको दर्द पें दिया और आपसे इन्हों स्ट्रॉंग है भी वर्स यहां पर फीर्य खैसे इनरजी बहुत त्र्द यहां दिखाये 在lic how लेकिन यह परसंन कही नगाफी तेफिन और रहे हैं किसी से यह जानकाड़ी ले रहे हैं समझ गया है लेकिन थटपार्ट你 सू बहुत स्ट्रॉंग यहां पर इनरजी में बैठ लेकिन ये पर्सन की मुझे लग रहा है कि आज जैसे एनरजी है ये पर्सन के लाइप में कुछ ऐसे एनरजिया है जहां इनोंने बहुत कोशिस की अपने लाइप में कुछ बैलेंस करने के लिए इनोंने कुछ खोया भी है ठीक है इनोंने पास्ट में कुछ खोया भी है या बश्पन में इन्होंने कुछ खोया है, जहां आज तक कही न कही एक इंतिजार है, ठीक है? और देखिए इंतिजार तो है बट जो आप में दिखा है वो प्यार वो ट्रू लब वो कहीं न कहीं एक चीज आप में पाई है कि आपको उनके लिए ट्रू लब हो लेकिन इस person के अंदर डर है आपको खोने का और आपको कोई देखिए इनके लाइफ में जो कुछ भी है कोई किसी की planning है आपको चोड़ पहुचाना menu plate करना अपमान करना तो ये person situation को handle करना चाहते हैं balance करना चाहते हैं और ये बात भी आपसे नहीं करते हैं वो क्यों नहीं करते हैं उनको पता है कि कोई आपके बारे में क्या कर सकता है और आपको किस तरद तोर सकता है वो कितना नीचे गिर सकता है या कितना नीचे गिर सकती है वो गिरगिट है जो भी हो रंग बदलता है या बदलती है ठीक है लेकिन वो आपका भला नहीं चाहता नहीं चाहती, यह आपके परसंट बक्ढ़ कुभी जानते हैं लेकिन यह एक्षंट तो लेना चाहते हैं उनके लाइप प्यापी आप बहुत इम्पॉर्टन है लेकिन सिर्फ आपके खुसी के लिए वो आफ Some बात नहीं करते हैं इनको pain पहुंचता, क्योंकि आपने इनको जो 100% दिया, उन्हें अनुभव है, ये कैसे सभाव के हैं, कैसा इनका nature है, कैसा इनका गुसा है, कैसा इनका प्यार है, आपने सब सहा है, और हर हाल में आप इन्हें सुविकार कियो, ठीक है, आज भी आप उन्हें प्यार करते हैं, उन्हें अनुभव है, लेकिन उनको ऐसा अहसा हो रहा है, ये person, कुछ के person तो बिल्कुल आपसे बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ एहसास है, ठीक है, इस रिस्ते का एहसास है, लेकिन इस person को देखा जाए तो आप पर नजर बहुत रख रहे हैं, कभी कभी स्पाई भी कर रहे हैं, लेकिन ये person आपसे बात भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है, बहुत उतार्च रहा है, इन्हों ने देखा अपने life में, इन्हों ने बहुत hard work किया है, बच्पन से कुछ ऐसे अनुभवा इनको मिले हैं, वीवर्स, कि आपसे share नहीं कर रहे हैं, लेकिन कुछ अनुभवा ऐस साह है, जो आपके साथ मैच होता है, आपको देखते हैं, उन्हें लगा एक अपना साह है, लेकिन चाहा कर भी देखें, आपके तरफ क्यों नहीं आपको सचाई बता रहे हैं, क्योंकि आपका दिल टूटना जाए, लेकिन हाँ, डिसीजन तो लेना चाहते हैं, थोड़ा आ ले पा रहे हैं, देखें, इस परसन के अंदर आपके लिए बहुत टू लब मैं देख पा रही हूं, ठीक है, बहुत टू लब है, रिस्ते को देखें, प्यार है, यह रिस्ते का बहुत गहराई तक अनुभा हो रहा है, लेकिन किसी सिचुएशन में किसी के पार्टनर इस चुपाना भी चाहते हैं विवस, ठीक है, देखें, बैलेंस चाहते हैं, सब कुछ चाहते हैं, मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं, लेकिन देखा जाए तो इस रिस्ते में आगे तो बढ़ रहे हैं, और बढ़ना भी चाहते हैं, लेकिन इस रिस्ते को छुपा कर अभी रखना च तो तो के नजी बहुत तर्स्टोंग है ठीक है कि देखिए बैलेंस तो चाह रहे हैं लेकिन उखर नहीं पा रहे हैं देखे ये लाइप में ये खुसियां चाहते हैं और खुसियां आपके साथ है देखा जाए तो आपको इस परसन को अगर आपसे बात होड़ी है आप इनको देख रहो या पिर इनको स्पाइक करो तो आपको लग रहा है ये परसन तो बहुत खुस है नहीं डियर ये परसन अंदर से बिलकुल टूट कर हाड़ चुका ये इंसान है यह बहुत टूट गिया और हाट चुका यह इनसान यह स्टेप आगे आपके तर बढ़ाना चाहते हैं लेकिन आपको एक कोस्टन रख दोगे नडियर तो यह पूरी तर टूट जाएंगे ब्रोकिन हाट की इनर्जी में चले जाएंगे यह सिर्फ जानते हैं समझते हैं कि को सोच कर यह परसन सो नहीं पाते हैं और देखिए इनके अंदर एक सर्म भी तो है गिल्ट भी तो है कि किस मुह से आपका सामना करें क्योंकि थर्ट पार्टी के साथ इन्होंने आपको अपमान किया है साथ मिलकर अपमान किया है लेकिन आज यह खुद मैनुपलेट हो रह लेकिन अभी इस वक्ति जो चाहरे हुआ कि सोसाइटी समाज और परिवार के सामने लाए तो यह अभी थोड़ा मुझे नहीं दिख रहा दिया ठीक है क्योंकि यहां पर देखिए टू थ्री टू और सिक्स की एनरजी है मिसिंग एनरजी बहुत है बैलेंस की एनरजी है ठी चैसे उनके थोड़्सै अर्द इनके लिए वे बहुत इंपोर्ट्न है ठीक है बहुत रिष्पेक्ट करते हैं आपके आपक Irish Panel फी मेलों बहुत रिष्पक्ट करते हैं तो किसी का यह दिल भी नहीं तोड़ना चाहते, अपने दर्द को अपने ही अंदर ये अंदर घुट रहे हैं, लेकिन यह एक्षन लेने वाले हैं, बहुत जल्म, ठीक है, एक्षन लेने वाले, देखे दुबिधा बहुत है, कन्फ्यूजन बहुत है, कुछ के लिए वेटिं इनर्जी है, ठीक है, वो चाहते कि आप कॉल मेसेज करो, बात करो, आपने ब्लॉक करके रखा है, तो उन्हें लगता है, आप अन्ब्लॉक कर दो, लेकिन आप अन्ब्लॉक ब्लॉक भी कर दोगे ना, तो वो काफी सोचेंगे, ठीक है, एकदम से छलांग नहीं मारेंगे, नहीं तो लगेगा कि खुद को हट कर लिया है, जूग गया, इस इंसान में थोड़ा इगो प्रॉब्लम है ना, तो बार-बार इनका इगो कंट्रूल करता है इनको, ठीक है, सिच्वेशन को हैंडिल करना चाहते हैं, बैलेंस करना चाहते हैं, लेकिन सच्चाई यह है, कि अगर आप उनसे प्यार करते हो, दिल की गहराई से, तो वह भी आपको करते हैं, लेकिन इस वक्त इनके दिल में है कि आपको कमिटमेंट दें, मैरेज करें, आपके साथ फ्यूचर करें, लेकिन इस तरह की एनरजी इस नहीं दिख रही, इनके ठूट्स हैं, यह सिर्फ एक balance चाते हैं क्योंकि confusion बहुत है बहुत जादा delay की energy confusion की energy है और रिस्ते को अभी भी रखना चाते हैं लेकिन अभी थोड़ा छुपा कर इन्होंने हो सकता है ये marriage हो ये भी हो सकता है या आप marriage हो हो सकता है छुपके से आप दोनों मिलकर marriage किये हो ये भी हो सकता है आप दोनों ने एक दूसरे से marriage भी कर लिया है चुपते चुपाते temple में या ने marriage भी कर लिया है इस रिस्ते को आपने नाम देते हैं लेकिन इस रिस्ते को अगर आपने चुपके चुपाते हुए marriage किया है तो ये person face कर रहे है सोसाइटी समाज के सामने इस बाक वो नहीं ला सकते हैं इनके मन में एक डर है क्योंकि अगर कुछ भी होता है तो आपकी फैमिली पर आपके उपर बुरा परभाव परता है वो जानते हैं कि आपके साथ क्या हो सकता है इसलिए यह समय के अनुसार एक बैलन्स करना चाहते है क्योंकि यहां मुझे जो दिख रहा है Six of Swords की जो एनर्जी दिख रही है यहां लिब्रा तुला, एकुरियस और कुम, जैमनाई और मीथुन हो सकते हैं तो यह एक जो भी situation पास्ट में हुआ ना आपके साथ जितना आपको इन्होंने विस्वास दिलाया, जितने फाइटिंग हुए, जितना आप लोग क्लोज गए इसको वहां एंड करना चाहते हैं, ठीक है और सारी बातों को बुला कर, यह एक new phrase स्टार्ट चाह रहे है एक balance, सिर्फ यहां पर बहुत strong dear, देखो balance, balance, balance आ रहा है सिर्फ यह चाहते है, balance हो जाए, और जो इनका broken heart की energy है अंदर से जो pain होता है, guilt होता है, उनसे इनको healing मिले मतलब वो चीज़, उनको end करकर relief, मतलब आराम मिले, chain मिले, सुकून मिले कि हाँ, चलो, बात चीत हो गई, तुमें भी समझा दिया, मैं भी समझ गई, और इसने में balance आ गया तो इस तरह की सुकून चाहिए होने, chain चाहिए और यहां पर देखे रहे है, the devil की energy मुझे हाँ पर दिखाई दे रही है इस person के अंदर जितना गुसा है, जितना आक्रोस है, है, ऐसा नहीं कि आज इस बक्त ना देखा जाए कि इस person के अंदर गुसा आक्रोस नहीं है, the devil की energy है, देखिए आप दोनों में बहुत viewers, यहां आप दोनों में बहुत ज़्यादा physically भी आप लोग बहुत एक दूसरे के close आये हो, बहुत ज़्यादा, देखा जाए, तो इस person ने आपको हर तर से आपको पाया है, लेकिन कुछ ऐसी बाते हैं, जो आप काफि सोचते हो, और कभी आप भी guilt महसूस करते हो, कि मैंने क्या किया, क्योंकि बहुत हद तक आपने इ प्यार गहराई बहुत है, बट एकसेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, दुनिया सोसाइटी फैमिली के सामने, सिर्फ अभी इस वक्तिन की एनरजी की रिस्ते में आगे आगे प्लानिंग जरूर करेंगे, लेकिन अभी इनको चाहिए आप से मिलना है, बात करना है, बैलेंस करना है, देखिए अपने लाइफ से थक चुके हैं, इनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, सिर्फ आपके सीबा, देखिए अनकंडिशनल लब जो होता है, कहा जाता है, दिल में होता है, लेकिन हम जिस दुनिया में रहते हैं, सुसाइटी समाद इमेज, जैसे उनके लिए सम सुसाइटी इमेज है, वैसे आपके लिए भी है, ठीक है, तो इसलिए प्यार में बैलेंस होना चाहिए, रिस्ते में भी बैलेंस होना चाहिए, नहीं तो इनसान को हमेशा अपने लिए भी सोचना चाहिए, है ना, जब उनकी इमेज है, तो आपकी भी इमेज है, आपकी फ फैमिली के responsibility है तो हम कस्मकस के energy में क्यों रहेंगे चिक है अगर आप husband wife भी हो तो यह family pressure में रहते हैं तो ऐसे कब तक चलेगा एसे कब तक चलेगा रिस्ते में एक balance चाहिए लेकिन देख रहे हो इतनी confusion वाली energy है ना पुछो मत अभी भी clarity ये person पूरी तरह नहीं दे रहे हैं सिर्फ इनको अंदर से आपको पाने की चाह है खुद को हिल करना है लेकिन ये रिस्ता उनके लिए खास है और उनके लिए आप भी खास हो लेकिन इस वक्त की energy में ऐसा है कि वो वक्त आने पे ही वो decision सुनाएंगे इस वक्त वो आपको पाना चाहते हैं प्यार करते हैं आपकी respect करते हैं आपने हर बात को मानी है लेकिन फिर भी ये person कहीं न कहीं current energy में देखा जाए तो पाना तो चाहते हैं एक तेजी से आपके तरफ बढ़े commitment भी देना चाहते हैं लेकिन इस रिष्टे को अभी एक balance के energy में लाना चाहते हैं बात की बात देखी जाएगी करेंटी इनरजी में एक balance चाहिए यह person बहुत spike कर रहे हैं बहुत spike कर रहे हैं देखें यह confusion strong है वेटिंग कुछ के लिए वेटिंग एनरजी दिख रहे हैं कि यहां पर मुझे लग रहा है कि आपके पार्टन आपके साथ सेलिब्रेट करने वाले हैं बहुत जल्ड ठीक है यहां पर मुझे लग ट्राविलिंग तो दिख रही है आपके परसंग ट्रावल कर रहे हैं कुछ हो सकता है कोई पानी से रेलेटेड मुझे लगी आपके परसंग काम करते कोई जौब ने भी वगेरा हुआ सीप बगेरा वे लेकिन अभी मुझे लग रहा हुआ दिरे दिर बढहार है, आपके तरव है, ठीक है, वो क्यों, क्योंकि आपकी याद बहुत आु रही है ड शर्प पतिक्री अपनी अपनी टाइमिंग हो सकती है 2 नुमर, 3 नुमर, 2 नुमर, 6 नुमर, बैलेंस का नुमर ठीक है, तो इस परसन को अपने इस रिस्थे में, ठीक है, कि बैलेस करकर आपको चलना है क्योंकि मुझे क्लियाटी बिल्कुल नहीं दिख रही है प्यार करते हैं रिस्पेक्ट करते हैं लेकिन इस दिस्ते को अभी भी बचा कर रखना चाहते हैं समय आने पर हो सकता है कि यह परसन आपको अगर आप मैरेड भी हो या वो मैरेड है दे लेकिन कहीं दूर ट्राबलिंग की एनर्जी कहीं दूर आपके साथ रहना चाहते हैं समझ गया है आपके साथ फैमिली देख रहे हैं बट दूर लेकिन आपके साथ यह रहना चाहते हैं ऐसी एनर्जी है तो आपके साथ फ्यूचर प्लानिक कर रहे हैं लेकिन हटकर लेकिन new beginning चाह रहे हैं लेकिन देखे बाबु दुबीधा confusion बहुत है अभी भी रिष्टे में ठीक है लेकिन हाँ यह मैं कहूंगे कि बैलेस को चाहिए इसलेकिन को सुकून सांती चैन बिल्कुल नहीं मिल रहा और इस रिष्टे में उनको एक बैलेस चाहिए तो आप बैलेस चाहते लेकिन कभी कभी होता है कार्मिक साइकिल वही आप लोग बार बार रिपीट करते हो इसलिए on-off situation होता है fighting होता है इस तरकी energy मुझे हाँ पर दिखाई दे रहे हैं लेकिन मैं हाँ बोल दूँ आपके लिवे energy निकाल लेती हूँ इन जस्प्रीज मेरे वीवर्स फिक guidance देज कि जरूर हो लेकिन कहीं न कहीं दिल से इस रिष्टे को बचाना चाहते हो और इनसे आप बहुत प्यार करते हो लेकिन आपके life में दो हो सकते हैं कुछ विवर्स हो सकता है या पर आप मैरेड हो या पिर आपके तरफ और आपको पसंद करता है आपके पार्टनर के इलाबे लेकिन new beginning के लिए आप कहीं ना कहीं उस्ताहित हो partner का इंतिजार कर रहे हो reunion का इंतिजार कर रहे हो किसी तरह आप manifest कर रहे हो यहाँ पर यह energy निकल कर आ रही है एक new beginning का आपको भी इंतिजार है तो देखिए इस रिष्टे में प्यार है unconditional love है ठीक है लेकिन एक balance चाहते हैं सोच समझ का decision लेंगे क्योंकि confusion की energy बहुत जादा है कभी-कभी आप दोनों ही mirror करते हो पता है आप दोनों ही mirror करते हो लेकिन कुछ हो ना हो dear celebration आ रहा है, balance आ रहा है और आप लोग की बहुत ज़री union भी होड़ी है लेकिन यहाँ पर confusion बहुत है हमेशा याद रखिएगा बहुत strong confusion वाली है मैं बार बार इसलिए बोलती हूँ ना लोग पूरी तरह वीडियो को सुनते नहीं है ठीक है और एक ही बात को मैं जब बोलती हूँ इसलिए बोलती हूँ कि दिमाग में डाली कि मैं क्या बोल रही हूँ confusion बहुत है ठीक है तो चलिए यह है उनकी true feelings इस रिष्टे को लेकर आपको लेकर क्या कुछ सचाई और क्या गहराई आपने देखा और जाना आप से कितना resonate कि अब आप जरूर comment में लिखे ठीक है वीडियो को subscribe भी करे और like भी करे ठीक है जितना resonate कि आप जरूर comment में जरूर लिखे ठीक है वीडियो आप से जितना resonate करता है बस आप उतना ही लेना मैं बार बाब बोलते हूँ क्योंकि यह collective reading है है ना चलिए आप लोग स्वास रही है मस रही है और अपने आपको हिल किजिए सेल्प लब किजिए और manifestation करते रहिए सब खुश्या मीलेगी अगर आप चाह लोगे आप positive रहेंगे कुछ भी जीत सकते हो ठीक है Thank you so much God bless you